नमस्कार। प्रादेशिक समाचार दर्शन के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस कार्यक्रम के माध्यम से हम आपको पिछले एक सप्ताह में प्रदेशभर में हुए महत्वपूर्ण कार्यों की जानकारी देते हैं। आइए इस अंक की शुरुआत करते हैं। हाल ही में नए कृषि कानून से जबलपुर जिले के किसान काफी उत्साहित हैं। हमारे जबलपुर संवाददाता ने खरीदी केंद्रों पर पहुंचकर किसानों से बात की। आइए सुनते हैं नए कृषि कानूनों से किस प्रकार से किसान लाभान्वित हो रहे हैं और नए कानून के बारे में क्या है उनकी राय।
जिले में एमएसपी के जरिए किसानों से खरीदी जा रही उनकी उपज के बारे में जब मैंने पाटन विधानसभा क्षेत्र स्थित खरीदी केंद्र पहुंचकर किसान नर्मदा प्रसाद पांडे से बात की तो वे नए कृषि कानून बनाए जाने पर काफी खुश नजर आए।
एमएसपी जब से लागू हुई है, पहले भावांतर था, उसमें भी किसानों को अच्छा लाभ मिला। एमएसपी लागू हुई है तो इसमें छोटे किसान भी लाभान्वित हुए हैं। और ये अभी अभी जो केंद्र सरकार ने जो किसान बिल आया है, इसमें मंडी फ्री हो गई है और हम किसी भी प्रदेश में माल बेच सकते हैं, ला सकते हैं। तो ये बड़ी सुविधाजनक बिल आया है, वो किसानों के हित में है, जनहित में है।
जिला कलेक्टर कर्मवीर शर्मा ने बताया कि जिले में सुव्यवस्थित तरीके से किसानों से खरीदी की जा रही है।
इकतीस हजार पाँच सौ पिचासी किसानों ने अपना धान जो है इन केंद्रों पर आकर जो हम उपार्जित कर रहे हैं वहां पर दे दिया जा चुका है इकतीस हजार पाँच सौ पिचासी लोगों ने। और तीन लाख चालीस हजार मीट्रिक टन धान का जो है उपार्जन एमएसपी पर किया जा चुका है। और इस एमएसपी प्रक्रिया से अभी तक साढ़े चार सौ करोड़ रुपए की राशि जो है वो किसानों के पास में पहुंच चुकी है।
जाहिर है सरकार की एक देश एक बाजार की मंशा से बनाए गए नए कृषि कानून से किसानों और कृषि उत्पाद से जुड़े व्यापारियों को व्यापार करने की नई उम्मीदें जागी हैं। Pradeshik Samachar Darshan के लिए जबलपुर से मैं सुरभि तिवारी।
कटनी में नए कृषि कानूनों को लेकर किस तरह का माहौल है और कैसे किसानों को इसके प्रति जागरूक किया जा रहा है, बता रहे हैं हमारे संवाददाता।
कटनी जिले में कृषि सुधार विधेयक में हुए संशोधन की जानकारी और कृषि हितैषी सरकार के फैसलों एवं योजनाओं और कार्यक्रमों की जानकारी किसानों तक पहुंचाने गांव-गांव में किसान पंचायतों का आयोजन किया गया। कलेक्टर प्रियंक मिश्रा के निर्देश पर जिले की 238 बड़ी ग्राम पंचायतों में किसान सम्मेलन आयोजित किए गए। जिले की जनपदवार ग्रामों में चौपाल लगाकर किसानों को केंद्र सरकार द्वारा तीन संशोधन के बारे में जानकारी दी गई। जिले में 26 दिसंबर से 2 जनवरी तक किसान पंचायतों का आयोजन किया गया।
इन सम्मेलनों में जनप्रतिनिधियों, पंचायत प्रतिनिधियों एवं किसानों की उपस्थिति में चौपाल लगाकर किसानों को योजनाओं की जानकारी दी गई। साथ ही किसानों की समस्याओं का निदान भी किया गया। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए कटनी से मैं राकेश चतुर्वेदी।
गरीबों को स्वास्थ्य सुविधा देने के लिए केंद्र सरकार द्वारा आयुष्मान भारत निर्माण योजना की शुरुआत की गई। इसके तहत कार्ड धारक को पांच लाख रुपए तक का स्वास्थ्य बीमा मिलता है। झाबुआ जिले के लिए तो ये वरदान है, इसलिए यहाँ इसे झाबुआ कलेक्टर ने जन अभियान के रूप में लिया है। ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता।
मोटे तौर पर करीब सात लाख से अधिक कार्ड जिले में बनना है। कलेक्टर रोहित सिंह प्राथमिकता से इस पर काम कर रहे हैं। नगर व ग्रामीण निकायों को इस मामले में सक्रिय कर दिया गया है। लगभग प्रतिदिन समीक्षा हो रही है। केवल समग्र आईडी व आधार कार्ड लेकर ही सूची में दर्ज लोगों को कार्ड निःशुल्क बनाया जा रहा है। इस योजना के तहत जिले में चौंतीस क्लस्टर में विभाजित कर इतने ही जिले अधिकारियों को पर्यवेक्षक के लिए कार्य सौंपा गया है। इन क्लस्टरों में प्रतिदिन कार्ड बनाने का निरंतर कार्य जारी है। कलेक्टर रोहित सिंह ने ग्रामीण क्षेत्र के लिए सहायक कलेक्टर आकाश सिंह तथा नगरीय क्षेत्र के लिए डिप्टी कलेक्टर अभय खराड़ी को नोडल अधिकारी बनाया है। इन अधिकारियों द्वारा प्रतिदिन कार्ड बनाने की कार्य समीक्षा की जा रही है। आयुष्मान कार्ड हितग्राही विजय ने हमें बताया कि पिछले साल मेरे पेट में काफ़ी दर्द हो रहा था, तब मैंने झाबुआ के समीप गुजरात दाहोद में एक झायड़ा हॉस्पिटल में दिखवाया था, तो वहाँ के डॉक्टरों ने मेरे पेट में काफ़ी परेशानी थी जिसके ऑपरेशन की बात कर रहे थे, परंतु मेरे पास इतने पैसे नहीं थे कि मैं ऑपरेशन करवा सकूँ। फिर किसी ने मुझे आयुष्मान कार्ड के बारे में बताया, तब जाकर मैंने आयुष्मान कार्ड बनवाया, बनवा कर हॉस्पिटल लेकर गया तो मेरा पूरा इलाज बिना पैसे में हुआ और आज मैं बिल्कुल स्वस्थ हूँ और मैं चाय मेरी मैं मेरी चाय की दुकान आराम से चला रहा हूँ। चौदह लाख की जनसंख्या वाला झाबुआ जिले में प्रथम चरण में सात लाख पचास हजार से अधिक लोगों को इस हद में लाया गया है, जिसमें से जिले में अब तक दो लाख सत्तानवे हजार एक सौ सत्तावन हितग्राहियों के आयुष्मान कार्ड बन चुके हैं। झाबुआ कलेक्टर रोहित सिंह ने यह लक्ष्य दिसंबर माह में पूर्ण करने के लिए रखा है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI की यह योजना झाबुआ से गरीब आदिवासी बाहुल्य जिले में वरदान साबित हो रही है। आयुष्मान कार्ड बनाते हुए नवंबर माह में प्रदेश में झाबुआ पहला स्थान भी प्राप्त कर चुका है। समाचार दर्शन के लिए झाबुआ से मैं हरीश कुमार यादव।
खंडवा जिले के आदिवासी विकास खंड खालवा के दूरस्थ वन ग्रामों में भी आयुष्मान भारत योजना के हितग्राहियों के गोल्डन कार्ड तैयार किए जा रहे हैं। हमारे खंडवा संवाददाता बता रहे हैं कैसे मुश्किल हालातों में भी इस कार्य को अंजाम दिया जा रहा है।
हरसूद अनुविभागीय अधिकारी श्री परीक्षित झाड़े ने बताया कि कुछ ग्रामों में नेटवर्क कनेक्टिविटी की समस्या आने पर कॉमन सर्विस सेंटर संचालक अपने उपकरणों व ग्रामीणों को गाँव की ऊँची पहाड़ी पर ले जाकर उनके कार्ड तैयार कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि रोजगार गारंटी योजना के निर्माण कार्यस्थलों पर भी मजदूरों के आयुष्मान कार्ड तैयार किए जा रहे हैं।
नमस्कार, मेरा नाम परीक्षित जाड़े है, मैं एसडीएम हरसूद हूँ। शासन की महत्वाकांक्षी योजना आयुष्मान कार्ड की जो कार्यवाही हमारे अनुभाग में चल रही है, इसमें खालवा के दूरस्थ जो वन ग्राम है, जहाँ पे मोबाइल नेटवर्क वगैरह प्राप्त नहीं होता है, इसमें हमारे वीएलईज और जो ग्राम पंचायत सचिव सहायक जो है, वो ग्रामीणों को जहाँ भी नेटवर्क आता है वहाँ पे इन्होंने अपना सेंटर बना के ग्रामीणों को प्रेरित करके आयुष्मान कार्ड अच्छी संख्या में इनके द्वारा बनाए जा रहे हैं।
मेरा नाम जावेद खान है और मैं सी एस सी रोशनी से हूँ। हमारे द्वारा यहाँ गोल्डन कार्ड बनाए जा रहे हैं और हम ऐसे ग्रामीण तथा पहाड़ी इलाकों में जाकर गोल्डन कार्ड बना रहे हैं जहाँ नेटवर्क की बहुत बड़ी समस्या है, लेकिन हमारे और ग्रामीणों द्वारा पहाड़ पर चढ़कर नेटवर्क ढूंढकर वहीं शिविर लगाकर गोल्डन कार्ड बनाया जा रहा है।
मेरा नाम रतिलाल है। आज इस शिविर में मैंने और मेरे परिवार का गोल्डन कार्ड बनवाया। इस गोल्डन कार्ड से हम लोगों को ये फ़ायदा मिलेगा कि भारत सरकार द्वारा पाँच लाख रुपए का मुफ्त इलाज करवा दिया जाएगा। और आज गोल्डन कार्ड बनवा के मुझे बहुत अच्छा लग रहा है।
खंडवा से मैं प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए हीरालाल लोंगरे।
अब मंदसौर के एक आश्रय गृह से एक ऐसी कहानी जो मिसाल है हम सब के लिए। विक्षिप्त महिला आश्रय गृह का संचालन करने वाली अनामिका जैन अब तक करीब 18 विक्षिप्त महिलाओं को ठीक कर उनका पुनर्वास करवा चुकी हैं। वहीं करीब आठ महिलाएँ अब भी उनके आश्रय गृह में रह रही हैं। ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता।
मंदसौर में विक्षिप्त महिला आश्रय का संचालन करने वाली संजीत निवासी अनामिका जैन अब तक करीब 18 विक्षिप्त महिलाओं को ठीक कर पुनर्वास करवा चुकी है। वहीं करीब आठ महिलाएँ अब भी उनके आश्रय गृह में रह रही है। अनामिका को दूसरों की मदद करने का जुनून बचपन से ही था। मानव सेवा करते हुए एक हादसे में उनका पैर कट गया, लेकिन अनामिका का जुनून कम नहीं हुआ। सड़कों पर घूमती विक्षिप्त महिलाओं के साथ होने वाले आचरण और दुर्व्यवहार से उनके मन में उठी टीस ने उन्हें विक्षिप्त महिलाओं के लिए ईश्वर का वरदान बना दिया। जिले में कहीं भी विक्षिप्त महिला की सूचना पर वे और उनकी टीम तुरंत पहुंचकर विक्षिप्त महिला को अपने आश्रय गृह लाकर नियमित उपचार करवाती है। इनमें कई तो माइनर बच्चियाँ तक होती है।
इनके इलाज का खर्च भी वे खुद उठाती है, लेकिन अब उनके मानव सेवा की लगन को देखते हुए स्थानीय लोग और अधिकारी भी उन्हें आर्थिक सहयोग करने लगे हैं।
वर्तमान में मैं विक्षिप्त महिला आश्रय गृह का संचालन कर रही हूँ। लावारिस विक्षिप्त महिलाओं को मैं अपने आश्रय गृह लाती हूँ, इलाज करवाती हूँ और पुनर्वास का काम करती हूँ। विक्षिप्त महिला को बहुत करीब से उनकी परेशानी को देखा तो फिर मैंने ये डिसाइड किया कि अब मैं लावारिस विक्षिप्त महिलाओं के लिए काम करूँगी, क्योंकि इनके, इनसे होने वाले नुकसान के बारे में मुझे पता चला। फर्स्ट शारीरिक शोषण, दूसरा एचआईवी ख़त्म नहीं होना और तीसरा इनके बच्चे हो जाना जो मानव तस्करी के लिए बेचे जाना।
उनके इस नेक कार्य को देखते हुए दो वर्ष पूर्व तात्कालिक कलेक्टर ने उन्हें वृद्धाश्रम के निकट एक हॉल उपलब्ध करवाया था ताकि विक्षिप्त महिलाओं को आश्रय मिल सके, जहां अब अनामिका विक्षिप्त महिला आश्रय का संचालन करती है। अनामिका अब तक कई महिलाओं का उपचार और पुनर्वास करवा चुकी है। मानवता के प्रति उनकी यह सेवा समाज के लिए एक मिसाल है। Pradeshik समाचार दर्शन के लिए मंदसौर से मैं दीपक शर्मा।
मंडला शहर में धार्मिक, सामाजिक और बड़े आयोजनों पर बढ़ने वाले यातायात दबाव को व्यवस्थित करने के लिए ट्रैफिक पुलिस अब ट्रैफिक मित्र का सहयोग लेने जा रही है। इसके लिए ट्रैफिक मित्रों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। इसके साथ ही युवाओं को नशे से दूर रखने का प्रयास ट्रैफिक पुलिस करेगी। विस्तार से बता रहे हैं हमारे संवाददाता।
नशाखोरी युवा वर्ग में पनपने वाली ऐसी बुराई है जो ग्रामीण स्तर से लेकर शहरी क्षेत्रों में अपने पैर पसार रही है। विशेषकर आज का युवा दिग्भ्रमित है। जब वह अपनी समस्याओं से छुटकारा नहीं पाता तो वह नशे का सहारा लेकर उसे भुलाना चाहता है। जिन्हें नशे की लत है या जो नशा करने के लिए प्रेरित हो रहे हैं, पुलिस उन्हें मुख्य धारा से जोड़ने का प्रयास करेगी। पुलिस अधीक्षक के निर्देशन में जिले की ट्रैफिक पुलिस के द्वारा चलाए जा रहे ट्रैफिक मित्र मिशन में जुड़ने वाले युवाओं को इससे दूर रहने के उपाय एवं नशा करने के दुष्परिणामों के बारे में भी बताया जा रहा है। सूबेदार योगेश राजपूत ने बताया कि नशा चाहे तंबाकू, बीड़ी, सिगरेट, शराब या ड्रग्स का हो, इनकी लत काल के गाल में ही ले जाती है। युवा अगर इनके दुष्परिणामों को समय रहते जान ले और इनसे दूरी बनाए रखे तो वह अपने स्वास्थ्य और भविष्य दोनों को सुरक्षित रख सकता है। ट्रैफिक मित्र योजना का उद्देश्य सिर्फ युवाओं को ट्रैफिक में सहायता लेना ही नहीं, बल्कि युवाओं को बुरी आदतों से दूर रखना एवं उनके उज्जवल भविष्य के निर्माण में सहायता प्रदान करना भी है, जिससे शहर का युवा नशा आदि बुराइयों से दूर रहे एवं एक अच्छे समाज का निर्माण करे। सूबेदार राजपूत ने बताया कि ट्रैफिक पुलिस यातायात जागरूकता के साथ साथ नशा मुक्ति विषय पर भी सेमिनार आयोजित करवाएगी। ऐसे कार्यक्रमों में विशेष रूप से युवाओं को सम्मिलित किया जाएगा, जिससे एक पंथ दो काज होंगे। मंडला से प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए मैं शशांक चौबे।
नरसिंहपुर जिले के करेली के पारंपरिक गुड़ की पहचान को कायम रखने जिला प्रशासन ने बड़ी सार्थक पहल की है, जिसके चलते अब यहाँ का जैविक गुड़ भोपाल सहित इंदौर हाट में जमकर बिक रहा है। आइए जानते हैं क्या खास हो रहा है यहाँ की गुड़ की मिठास को बरकरार रखने के लिए।
प्रदेश ही नहीं वरन देश में अपने गुड़ की खासियत के चलते नरसिंहपुर जिले के करेली का गुड़ अब ब्रांडिंग और प्रमोशन के चलते देश के कई शहरों में बिकने जा रहा है। राज्य शासन की मंशा के अनुरूप एक जिला एक उत्पाद के चलते नरसिंहपुर के करेली के गुड़ की ब्रांडिंग व प्रमोशन जिला प्रशासन के नवाचार द्वारा की जा रही है, जिसके चलते नर्मदांचल के करीब सत्तर हजार हेक्टेयर भूमि में होने वाले गन्ने की फसल को अब बेहतर मुकाम मिलने की उम्मीद है। पिछले कुछ सालों से यहाँ के गुड़ की गुणवत्ता बाहर से आए लोगों द्वारा गुड़ बनाने और ज्यादा मुनाफा कमाने के चलते कुछ हद तक धूमिल हुई है, जिसके चलते जिले के ऐसे मेहनतकश किसान जो आज भी अपने पारंपरिक जैविक तरीके से गुड़ बनाते हैं, उनका गुड़ और उससे जुड़े कई तरह के उप उत्पाद कई फ्लेवर में अब भोपाल और इंदौर हाट में जिला प्रशासन की पहल से जमकर बिक रहे हैं। बाजार से करीब तीन से चार गुने दाम पर बिकने वाले ये उत्पाद यहाँ की खासियत के चलते हाथों हाथ खरीदे जा रहे हैं। पारंपरिक तरीके से गुड़ बनाने वाले जिले के करीब 50 किसानों को भोपाल और इंदौर हाट में उनके गुड़ और अन्य उत्पादों के साथ भेजा गया है, जहां मिले प्रोत्साहन से वे खासे उत्साहित हैं।
मैं राजेश त्रिपाठी उप संचालक कृषि नरसिंहपुर में कार्यरत हूँ और बैठक में हम लोगों ने तय किया कि जो जिले में गुड़ की एक तरह से छवि थोड़ा धूमिल हुई थी विगत दिनों में, तो उसको प्रमोट करने के लिए कार्य करना चाहिए। क्योंकि करेली एक ब्रांड है, करेली गुड़ एक ब्रांड है और उस ब्रांड को प्रमोट करने के लिए कुछ देश के अपने और राज्य के कुछ शहरों का चयन किया गया, जिसमें भोपाल और इंदौर भी एक रहा है।
आने वाले दिनों में अब इस गुड़ को सारे देश में बेचे जाने की योजना है। उम्मीद है कि आने वाले दिन फीकी हो रही करेले की गुड़ की मिठास को फिर बरकरार रखेंगे और ये कदम जिला प्रशासन का बेहद सार्थक होगा। नरसिंहपुर से प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए मैं आशीष जैन।
प्रादेशिक समाचार दर्शन के इस अंक में फिलहाल इतना ही। अगले सप्ताह फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार। आलेख और वाचन स्वर संयुक्ता बैनर्जी, प्रस्तुति प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल।